और ये सेम टू सेम वही सीन है जो 90 प्रतिशत लोग शादी में जाके करते हैं। किसी को कद्दू फ़र्क नहीं पड़ता यार, शादी किसकी चल रही है, अंदर जाओ, खाना उठाओ, खाना खाओ और बाहर वापस आ जाओ घर पे। सेम वही करता हूँ मैं।
My veins. I wanna slow the time, will you slow it down?
तो भाई लोग कैसे हो? तो यार welcome the back back the welcome और स्वागत है आपका एक विराट न्यू गलत सीन से भरे पड़े एक ऐसे PUBG the mobile game play में, जिसमें यार chicken मेरे किस्मत में नहीं लिखी थी, उसके बाद भी तुम्हारा भाई chicken कर देता है। मतलब ऐसा लग रहा था कि यार किसी और के मुँह का chicken उठा के मैं खा गया उसको। और यहाँ पे यार बंदूक तो मैं उठा लेता हूँ, लेकिन उसकी गोलियाँ ये दूसरा बंदा उठा लेता है। लेकिन यहाँ दोनों की पेटी बना दी, गोली मैं ले चुका हूँ, अब इनके बाकी बंदों को पेलने जा रहा हूँ।
अच्छा।
और इस टीम के बाकी बंदे तो न जाने कहाँ पर ही भग गए, लेकिन यार बगल वाले कंटेनर से कोई यूएमपी पटका रहा होता है। तो मैं बोलता हूँ यार ना हेलमेट, गोली की भी कमी पड़ रखी है, तो नहीं जाना पड़ेगा आगे, लूटना पड़ेगा। तो आगे ये भेराउस टाइप में जाता हूँ मैं, क्योंकि यहाँ एक बंदा भगते हुए जा रहा होता है और बंदा भग रहा है तो क्या पता निहत्ता भी हो, और होता भी है निहत्ता।
गया बंदा।
अब ये होता तो निहत्ता है, लेकिन यार ये एक बॉट होता है, क्योंकि असली बंदा कहीं और ही भग चुका है। और देखो उस बंदे को मैं जरूर जरूर पेलने जाता, लेकिन सीन क्या है यार, गोलियों की ऐसी तैसी हो रखी है। अब वो ओपन में है, न जाने कहाँ सांप बनेगा, वो भगता फिरेगा, उसके चक्कर में यार बाकी बंदों को भी नहीं पेल पाऊँगा। तो मैं क्या करता हूँ, यहाँ पे आता हूँ, लूटने की कोशिश करता हूँ, और लूट के नाम पे मुझे एक और गन मिल जाती है, एस बारह के मिल जाती है तुम्हारे भाई को। तो यार वही उठा के मैं तेजी से इधर की साइड भग रहा होता हूँ, और इधर की साइड जो एक्शन चल रहा है ना, अलग लेवल पे है। अब गोलियाँ इधर तोड़ फोड़ के चल रही है और मैं पहुँच भी जाता हूँ, और पहुँचते ही लूट भी मिल जाती है। और यहाँ आते ही मैं एक बंदे को पकड़ के पेटी बना देता हूँ, लेकिन मेरी इस हरकत की वजह से क्या होता है यार, इसके जो बाकी टीममेट हैं वो बहुत ही ज्यादा गुस्सा हो जाते हैं। और ऐसा भी नहीं है कि यार एक ही बंदा बैठा होगा, नहीं, पूरे के पूरे तीन बंदे जिंदा हैं इनके, और ये तीनों के तीनों मिलके रस करेंगे हम पे।
और अगर मैं यहाँ से नहीं भगा अभी तो यार मेरी वहीं डब्बे के पीछे पेटी बना दी जाएगी। तो मैं क्या करता हूँ, डेढ़ आईक्यू गेम प्ले लगाता हूँ और इधर ऊपर आ जाता हूँ। मुझे नहीं पता क्यों मैं ऊपर चढ़ा, मतलब सही है यार, ऊपर से कम से कम देख तो पाऊंगा मैं बंदों को।
रिवाइव हो गया शायद।
अब इन्हें पेलने में थोड़ी सी आसानी रही क्योंकि यार मेरे पे कम से कम एक गन महंगी पड़ी थी। दूसरी गन बाइसोन उठाता हूं, उससे भैया हेल्थ की ऐसी तैसी हो जाती है, लेकिन जैसे तैसे करके तीनों चारों बंदों को पेल देता हूं और अब यहां से निकलने की कोशिश में होता हूं मैं।
ऐसे लगता है भाई कोई बंदा
और यहाँ पे अगर आप ध्यान से देखोगे तो यार बॉट बहुत अजीब तरीके से खड़ा था। या तो अब pubg में बॉट भी नशे करने लगे हैं या तो फिर बॉट किसी को देख रहा था उधर पे। तो देखो मेरा टीममेट गाड़ी लेने जाता है, मैं बोलता हूँ यार एक बार चेक चुक कर लेता हूँ, क्या पता यहीं पे बंदे बैठे हों, और गाड़ी में बैठते ही पेटी बना दे। तो हाँ यहाँ पे मैं आता हूँ और फुट स्टेप वगैरह आ जाते बंदे के। देखो कहाँ बैठे होते ये। और यहाँ पे पता चलता है एक नहीं दो दो बंदे बैठे पड़े हैं। तो करना क्या था यार, मैं फिर से ऊपर चढ़ जाता हूं यहाँ पे। और यार जहां तक मेरे को पता है ये वही बंदों में से हैं जो उधर घर की साइड भग रहे थे तब जब मेरे पे गोलियों की बहुत ज्यादा कमी थी। और कहां से यार ये लूट लेकर आए, लेकिन यार गोलियों की कमी इन पे भी नहीं थी बिल्कुल भी। खैर इसके बाद जॉर्ज आखिरकार खाली हो जाता है और अब फ्लेयर की तरफ जाऊंगा मैं। और यार फ्लेयर आ रखा है और वहां एक्सियोन ना हो ऐसा बहुत ही कम देखने को मिलता है। तो हाँ यार एक्सियोन होने वाला है दबा के, लेकिन उससे पहले हम डेड पेड बात कर लेते हैं हमारे स्पॉन्सर की। तो यार इस ऐप या फिर वेबसाइट का नाम है वन एक्सबेट, जिसकी मदद से आप कई सारे games, cricket, football, volleyball, basketball और भी कई सारे स्पोर्ट्स या फिर ई स्पोर्ट्स पे बैट पुट लगा सकते हो। और ऐसा नहीं कि यार आपने लिया पैसा, ये लो हमारा पैसा और किसी भी टीम पे पेल दिया, नहीं, दिमाग लगाओ, देखो कौन सी टीम बढ़िया खेलती है और उस हिसाब से अपनी टीम चुनो। साथ ही साथ इसमें आपको सात हजार रुपए तक का बोनस मिलेगा आपके पहले डिपॉजिट में, और आप जो भी पैसे जीतोगे उसे विड्रॉ करना बिल्कुल हलवा है यार, क्योंकि इसमें पेटीएम, पेपाल, गूगल पे, कद्दू पे सब कुछ है, इसमें सब कुछ। तो हाँ यार अगर आपको इस सब चीजों का शौक है आप इसे ट्राई कर सकते हो, इसकी लिंक कमेंट सेक्शन में होगी बिल्कुल टॉप में। और यार बोनस के लिए प्रोमो कोड यूज करना मत भूलना, वो भी कमेंट सेक्शन में होगा।
बहुत जोर से, बहुत जोर से शर्म आ रही है, टेंशन मत लो। लेकिन क्या करें यार, चार एक्स का स्प्रे अपना बहुत ही सस्ता है, और सस्ता होगा भी कैसे नहीं, क्योंकि जिंदगी भर छह एक्स और तीन एक्स ही चलाया है। खैर इसके बाद ये लोग आपस में लड़ भिड़ जाते तो मैं भी पहुंच जाता हूं यहाँ पे।
नॉक है। भाई साहब लग रहा लास्ट ओनली वन
और इस वाले मैच में यार बाकियों की किस्मत का मुझे कद्दू कुछ नहीं पता, लेकिन मेरे टीममेट की किस्मत की बहुत ज्यादा ऐसी तैसी हो रखी होती है। देखो भाई अभी नॉक हो गए, दोबारा होंगे, उसके बाद फिर से होंगे। देखो यार गलत सीन दबा के हो रखे हैं। और प्लेयर पे कौन सी गन है मेरे को कद्दू नहीं पता। मेरे को इतना पता है यार यहाँ पे दो बंदे नॉक करे पड़े थे और इनका तीसरा या फिर चौथा बंदा कहाँ पे क्या कर रहा है मेरे को समझ नहीं आ रहा है। बस मुझे इतना पता है वो है तो यहीं कहीं, गाड़ी भर के आई थी पूरी टीम, तो यहीं कहीं बैठे होंगे ये लोग। और यार लोग इतने मिट्टी दिल कैसे हो सकते हैं? ठीक है मैं, मुझे बोलना नहीं चाहिए क्योंकि मेरी हरकत भी वैसी है, लेकिन फिर भी यार अपने टीममेट को नॉक छोड़ के बंदा गाड़ी लेके भाग गया। ठीक है ये टीममेट बेचारा गोली चला रहा है, बोल रहा है भैया मैं तो पेटी बनाऊंगा। उसने क्या किया, वो उसने गाड़ी उठाई और कवर के नाम पे कद्दू कुछ नहीं दिया। बंदा तब तक गाड़ी भगाया जब तक गायब ना हो जाए। तो मुझे लगता है ठीक है यार एम के उनके मिल गई है और ड्रॉप में दूसरी गन मेरे ख्याल से डीबीएस पड़ी होती है। क्यों करते हो pubg ऐसे सीन?
अब तक।
और हमारे भाई यहाँ बिल्कुल मजे से चौड़ में लूट रहे होते हैं और उतने में ही कोई आके बीएसएस पटका देता है। अब देखो बीएसएस वाले बंदे को ढूंढना बहुत ही ज्यादा, बहुत ही ज्यादा मेहनत का काम हो जाता है। अब किसको क्या पता वो कहां से लेट के गोलियां चला रहा है। तो मैं बोलता हूँ यार हमसे तो ना हो पाएगा, मैं निकल लेता हूं वहां से, क्योंकि उसको ढूंढने के चक्कर में मैं बाकी बंदे नहीं पेल पाऊंगा। और वैसे भी सिर्फ पंद्रह किल हो रखी है, कद्दू कुछ नहीं होने वाला पंद्रह किल करके।
भाई पूरी टीम सांप बनी है। एक सांप बने होंगे तीन चार टीम है। अरे पेड़ के पास है। चल वैसे पकड़ रहे हैं।
अब हमारे भाई पूरे जोश में और गुस्से में आके बोलते हैं कि यार चलो इसको जाके पकड़ लेते हैं, और कुछ और ही सीन हो जाते हैं यहाँ पे।
भाई सांप।
अरे यार।
चल भाई निकल अरे यार सिटी करते रहिए चल। अबे भाई ये वही है नुबड़ा हट।
ये वही है वही है वही है वही है ये वही है ये दोनों वही थे।
ये वही नुबड़ा है।
और यहाँ पे ऑल बाइक में हर एक बंदा वही है वही है चिल्ला रहा है। अरे कौन है, कहाँ पर है, कौन है भाई, मेरे को समझ नहीं आ रहा। जिसको पेला वो भी बोल रहा है वही है, मेरा टीममेट तो भैया अपने ही सुर में भैया वही है। अरे कौन है, कहाँ पर है, किसकी बात चल रही है यहाँ पे। खैर जो भी हो, मेरा टीममेट का गुस्सा बहुत ही ज्यादा अलग लेवल पे पहुंच जाता है, क्योंकि देखो सीन क्या हो रहा है, कुछ भी हो हर एक बंदा उसी को पकड़ रहा है। कार 98 भी सीधा सर पे चटकाता है कोई और सीधा पेटी बन जाती है।
अबे भाई हट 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 यहाँ से हट।
और इस pubg the mobile में दो चीजों की बिल्कुल कमी नहीं है, सांप और गलत सीन। कहीं पे भी मिल जाते हैं, कहीं पे भी हो जाते हैं भाई। देखो यहाँ पे स्क्वाड के इस बंदों को भी पेल दिया, ये न जाने कहाँ से लेटा पड़ा होता है। खैर वहां से मैं धड़ पेड़ गाड़ी उठाता हूँ, क्योंकि एक सांप जहां पे बना है क्या पता चौदह सांप और बने बैठे हो वहां पे। तो वहां से मैं निकल लेता हूं और उन्हें पेलने जा रहा हूं जिन्होंने मेरे टीममेट की बुरी तरह पेटी बनाई, तो इनकी भी पेटी बनाएंगे।
नेट।
अब इस घर में मैं आया तो था दूसरों की पेटी बनाने, लेकिन जिस हिसाब से सीन चल रहे हैं ना, कहीं मेरी पेटी ना बन जाए। इधर पे नेड आ रहे हैं, छत पे नेड आ रहे हैं, बंदा गोली चला रहा है और ऊपर से डीलॉफ की गने भी पड़ी है इन पे। ग्रोजा पड़ी होते यार फटके चार हो जाती है मेरी। तो मैं थोड़ी देर यहीं पे रुकता हूँ, क्योंकि देखो आगे टोटल तीन बंदे बैठे पड़े हैं। हाँ पूरी स्क्वाड होती है इनकी यहाँ पे। और नेट तो ये लोग ऐसे करते यार जैसे इनके चचा की दुकान होगी नेट की, खत्म ही नहीं हो रहा है। और जब सारे नेट खत्म हो जाते हैं तब ये करते हैं ये लोग। अब इन लोगों ने पेट्रोल का डब्बा भी फोड़ दिया, सारे दरवाजे भी तोड़ दिए, लेकिन यार मेरी पेटी नहीं बनी अभी तक। सही है, बच रखा हूं और अब आखिरकार मैं गोलियां चला सकता हूं। अब जब आगे यार पूरी स्क्वाड बैठी हो तब पीक करने में बहुत डर लगता है, क्योंकि ये तीन में से हर एक बंदा दो दो गोली भी पेलेगा ना, मेरा काम हो जाएगा।
और ऐसे सीन मेरे साथ इतने बार हो चुके हैं, उसके बावजूद भी मुझे नहीं पता मैं नेड उठाता ही क्यों हूं। उससे बढ़िया यार वो काली गोलियां ले लेता, अपने नेड से खुद हिलने वाला था। अभी बेकार है नेड उठाना मेरे लिए। अब देखो सीन क्या है यार, अगर मैं अभी गाड़ी निकाल के भागूंगा ना यहाँ से, ये तीन बंदे बैठे पड़े हैं, गाड़ी फोड़ के राख कर देंगे। तो मैं क्या कर रहा हूँ, बस ये कोशिश कर रहा हूँ कि किसी एक को नॉक कर दूं या जैसे तैसे करके पेटी बना दूं। अब देखो घर के अंदर जब बंदे होते हैं यार, पेटी बनाने में दिक्कत होती है, लेकिन तुम्हारा भाई बना के मानेगा।
सीढ़ियों से जाएगा
और जैसे तैसे करके एक बंदे की पेटी भी बन जाती है और यहाँ घरों पे अभी भी दो बंदे जिंदा हैं। तो मैं बोलता हूँ यार इनको कभी और पेल लेंगे, पहले जून पे घुस जाता हूँ, नहीं तो यार ये जो ब्लू जून है ना ये मेरे को पेल देगा। तो मुझे क्या करना चाहिए, गाड़ी लेके किसी घर पे ठोक देना चाहिए, वहां पे बैठना चाहिए। मैं क्या करता हूँ, लालच के करते मैं फिर से ओपन में गाड़ी रोकता हूँ और इनका इंतजार करता हूँ।
जाए।
और ये लोग भी परेशान हो गए होंगे मेरी ढीठता को लेके। अकेला बंदा बचा हूं, इनके घरों पे ठोक के दो बंदे पेले, उसके बाद जोन के बाहर इनका इंतजार करके फिर से दोनों को पेल दिया और उसी के साथ उनकी पूरी स्क्वाड हिल जाती है। तो यार मेरी इस ढीठता और वो स्क्वाड वाइप के लिए लाइक पेलना मत भूलना और टेंशन मतलब यार आगे जाके एक्सियन और भी ज्यादा चार गुना ज्यादा बढ़ जाएगा, मेरे ख्याल से चौदह गुना ज्यादा बढ़ जाएगा। तो यहाँ पे सीन क्या है, मैं ऐसे क्यों लेटा पड़ा हूं, तो देखो यहाँ पे आगे घर पे दोबारा से चार बंदे बैठे हैं।
नीचे भी एक और खिड़की में भी है। नीचे खिड़की में भी है हमारा इधर।
तो आगे वाले घर पे ऊपर नीचे बाहर न जाने कहां कहां पे बंदे बैठे पड़े हैं। और यहाँ पे मैं बस ये जानने की कोशिश कर रहा था कि यार इन पे गन कौन सी पड़ी है, क्योंकि किसी बंदे ने ए डब्ल्यू एम निकाल के पेल दिया ना, यहीं पे सीधा पेटी बनेगी मेरी। सोलो वर्सेस स्क्वाड चल रहा है अभी, तो दो बंदों की गन पता चल गई, अब बाकियों की पता कर रहा हूं। और पता करते करते ये पता चलता है कि यार उनमें से किसी एक बंदे पे एम टू फोर पड़ी हुई है। खैर इनको मैं डैमेज बहुत देता हूं, लेकिन कद्दू कुछ नहीं उखड़ता डैमेज देने से, और उसके ऊपर से गाड़ी आ जाती है वहां पे।
ये घर पे कौन सा हाँ चलिए हो सकता है।
और अंदर।
और ये सेम टू सेम वही सीन है जो 90% लोग शादी में जाके करते हैं। किसी को कद्दू फर्क नहीं पड़ता यार शादी किसकी चल रही है, अंदर जाओ, खाना उठाओ, खाना खाओ और बाहर वापस आ जाओ घर पे। सेम वही करता हूं मैं, अंदर गया, गिल्ली सूट वाले की पेटी बना दी और वापस अपने घर में आ गया। अब दूसरी जगह पे पेलूंगा।
एक और लेफ्ट से आ रहा है। एक और लेफ्ट से आ रहा है। वो मार दिया भाई। वो देख लेफ्ट वो लेफ्ट भाग रहा है।
और यार बंदे इतना ज्यादा सेफ खेल रहे होते कि क्या ही बताऊं, मतलब वो तैयार है जोन से ढिलने के लिए, लेकिन रस करके कोई भी राजी नहीं है सिवाय मेरे अलावा। यार मैं तो ढीठ हूं। और यहाँ पे गिन चुन के छह बंदे बाकी होते हैं जहां तक मेरे को पता है। तो सीन क्या है, तीन या फिर चार बंदे इसी घर पे बैठे पड़े हैं और बाकी के बंदे आपको भी पता है मेरे को भी पता है क्या कर रहे होंगे, कहीं किनारे पे सांप बने बैठे हैं। खैर यहाँ मैं थोड़ा सा जोन में होता हूँ तो मैं स्मोक बना देता हूँ, क्योंकि यार हम सबको पता है जो छत के ऊपर बैठे हैं ना बंदे, वो सौ प्रतिशत गारंटी यहाँ रस करने वाले हैं और एक साथ रस करते हैं। और ग्रोजा की मदद से इन तीनों बंदों की इतनी जल्दी पेटी बनती है कि क्या ही बताऊं। बिल्कुल यार ऐसा लग रहा है कि यहाँ मजाक चल रहा है, बंदे आए जा रहे हैं, मैं गोली चलाए जा रहा हूँ, ठेले जा रहे हैं बिल्कुल। और ग्रोजा के अलावा कोई और गन होती तो यार काफी ज्यादा गोली चलानी पड़ती और गलत सीन भी होते। और ये भी सुनो क्या बोल रहा है मेरा टीममेट।
जा सकता है पर तू पीक करेगा तो वो मार ही देंगे मजरी में। दिक्कत है भाई दिक्कत है छत्तीस सेकंड है दिक्कत है बहुत ज़्यादा दिक्कत है।
अब देखो यार जब जोन आप पे ना हो, आगे तीन तीन बंदे बैठे पड़े हों और आप पे गाड़ी भी नहीं है, उसके ऊपर से गिने चुने समोक बाकी हैं, तो यार दिक्कत कैसे नहीं होगी। लेकिन इस मैच में तुम्हारे भाई की किस्मत कुछ ज्यादा ही चमक जाती है और ऐसा सीन होता है जो यार मैंने सोचा भी नहीं था कभी हो पाएगा जिंदगी में। देखो यार इस क्लच को वन वर्सेस थ्री को देखो, मजा टैप आ जाएगा आपको। देखो यार,
तो स्मोक हट जाएगा अभी।
लास्ट बंदा है। और के पीछे शायद। यस यस।
अब जरा ये सोचो, आप एक शादी में जाते हो, शादी में जाके जी भर के जितना खाना होता है आप मजे से पेलते हो, लंबी लाइन लगी होती है उसके बावजूद भी मेहनत करके आप पेलते हो खाना अपनी थाली में। उसके बाद क्या होता है, आपका कोई एक दूर का रिश्तेदार आता है और आपकी थाली लेके चल देता है, बोलता है बेटा तुम दोबारा ले लो, कभी और खा लेना, ये वाली मैं लेके जा रहा हूं। तो यही सेम टू सेम सीन आगे वाले बंदों के साथ हो जाते हैं। तीन बंदे, तीनों के तीनों जोन के अंदर, और यार मुंह के सामने से मुंह के अंदर का chicken मैं लेके भाग जाता हूं। क्या ही दुख हो रहा होगा इन्हें, मैं समझ भी नहीं पा रहा हूं। और देखो मानो या ना मानो, अगर ये नेट नहीं फटता ना तो chicken होना बहुत ही ज्यादा मुश्किल हो जाता, क्योंकि यार स्मोक हट जाता और ये लोग मुझे आराम से देख पाते। लेकिन वो नेट फटता है, और ये जो मैं बोल रहा था ना कि यार क्यों ही उठाता हूं नेट, मैं गलत साबित हो जाता हूं। यहाँ पे एक नेट तो उठाना ही चाहिए मेरे को, भले ही आगे आने वाले सौ साल तक दोबारा ना मैं कर पाऊं किसी को नॉक, लेकिन उठा के जरूर चलूंगा। तो बस भाई लोग यार आज के वीडियो में इतना ही। बहुत बहुत शुक्रिया वीडियो देखने के लिए। जाते जाते इस chicken चुकन के लिए लाइक ठोकना मत भूलना यार, ठोका पीटी करके नीला टैप कर दो। मैं सही बता रहा हूँ यार, मैं खुश हो गया था कि चलो 20 से ज़्यादा किलो गई, 29 किलो गई, मैं खुश हो गया था, लेकिन chicken भी हो गया तो यार डबल मजा आ गया। तो बस भाई लोग यार आज के वीडियो में इतना ही। अगर आप यहाँ पे नए हो तो यार करो सब्सक्राइब और भी ऐसे गलत सीन और गलत chicken के लिए। और जाते जाते वन एक्स बेट चेकआउट करना मत भूलना, उसकी लिंक कमेंट सेक्शन में होगी, बिल्कुल टॉप में। दिमाग से पैसे कमाओ। तो कल मिलते हैं भाई लोग यार, बाय बाय।